आवाज विशिष कारेकरम में आपका स्वागत है और विशिष में आज हमारे साथ हैं डॉक्टर अशुक महरे यह एक ऐसा नाम है जो पिछले 30 वर्षों से सेश्ची केमिस्ट्री पर काम करता है दरसल फार्मसिस्ट है लेकिन वर्द्वान के आप करते हैं श्री साइब हूद भार्मसी कॉलेज मौदा का लेकिन यह तो होंगया सरका एक सामान पर जाए लेकिन आपको बताएं कि पिछले 30 35 वर्षों में हमने उन्हें एक ऐसी रिसर् या अपने नाम सुना होगा थैलिसीमिया सेकल सेन्य इस दरा के नाम है अप सुनते हैं लेकिन सिकल की विशह में जब कोई सुनता हे तो बड़ा चॉवises हाजाता है डर सासा जाता है निकिन यह घबराहट कम करने के लिए उसको खत्म करने के लिए स्वेंस फूर्थ जिन्हों ने वर्सों से काम किया है वे डॉक्टर अशुक मेरे इस समय मारे साथ है और बे सिर्फ पब्लिक में इसके प्रती आवेर्निस नहीं लेकर आते हैं बलकि इसका medicine and solution क्या हो सकता है इसका scientific solution क्या हो सकता है इन sales पर किस तरह से properly काम करना चाहिए इस पर भी बड़े लंबे समय से संशोधन भी कर रहा है उनके संशोधन की कुछ चीजें ऐसी है कि जो बैग्यानिक इस तरकी है दूसरी बात ये है कि कुछ चीजें ऐसी है जो साजा नहीं की जा सकती लेकिन जितनी चीजें साजा की जा सकती है उतनी चीजों के साथ आज बात चीत करेंगे डॉक्टर महरे सर से डॉक्टर साहब कारेकर में आपका स्वागत डॉक्टर साहब हम तो सबसे पहले हमारे दर्शकों के लिए एक बात समझेंगे आपसे कि सिकल सिल एनिमिया लोग सुनते हैं बड़े डर जाते हैं घपरा जाते हैं कैसे समझा जाए कि क्या है सिकल सिल एनिमिया बहुत ही सरल शब्दूमे में बताता हूं ग्लुटैमिक आइसिट के जगह पर वैलिन नाम का आम इन कसा ओन नहीं दो एटे जाता है तो भोग सांनल में एक तर्ष कको ऐट लूम और तो तो थोड़ा सा ब्रैंच होने के का बहुझारण पूरी की सहल थोड़े खजिआ इट्यर्य और टे लिया। धिल जाते हैं तो उसको अहनिंशिक भी है क्योंकि यह कोई प्योग वह किसी बच्चे का दोश नहीं होता, उसमें वो उसके माता-पिता का दोश होता है। आपमवन कहा जाता है यह उसके थर्ड जन्रेशन से आता है, क्या यह सत्य है। जो कुछ मेरे लिटरेचर में है, वो यह कहता है। कि मैं अगर S.S. हूँ और मेरी मुसेज भी S.S. है, S.S. आना बाउंटू है, तो आजाता है, अगर आप नहीं है, आप नार्मल है, और मैं S.S. हूँ फिमेल मेल में, तो भी O.A.S. करके आएंगा, और इसमें नहीं नहीं आया, तो तीसरे इसमें आएंगा, वो केरियर कहलात है, लेकिन यह जो बात आप कह रहे हैं, डॉक्टर साहब, यह तो किसी की भी शरीर का हिस्सा हो सकता है, नहीं, यह जिसके इसमें यह फॉल्ट, जो एंजाइम इसको सिलेक करता है ना, ग्लुटामिन, ग्लुटामिरिक एसीड के जगे पे, वैलिन, यह जो उसका सिलेक्शन गल्ट होता है, इसलिए हम लोग उससे सफर होते हैं, यह वो हमारे हाथ में नहीं है, यह सरवाइवर के हाथ में नहीं है, आपर यह मेरे हाथ में नहीं है, वो उसकी गल्ती है नहीं हम आपसे ये समझना चाह रहे थे कि सिकल्सेल एनिमिया की विशे में जो कहा जाता है वो कैसा है कि ये जो आप कहने हैं ये तो आप शरीर स्वास्थ पर बात कर रहे हैं ये तो आप शरीर की इस्थिती पर बात कर रहे हैं लेकिन लोग जो इसको प्रचारित कर रखे है वो प्रचार ऐसा है कि किसी विशिष्ट जाती समुह में ये पाया जाता है लोग ऐसा कहते है कि विशिष्ट खान-पान वाले लोगों में ये पाया जाता है क्या आप ऐसा बानते हैं क्या आप तो बड़े लंबे समय से इस पर काम कर रहे हैं कुछ हद तक कि ये बात सच है लेकिन यह कुछ एपसुलिट नहीं है अच्छा अभी जैसे के अफरिका में यह बहुत लोगों को है अफरिकन कंट्री में इतली में हैं ग्रीस में है ग्रीस और इटले में तो खानपान कोई समध्द नहीं था या तो कोई जातिवाद भी नहीं है वहां पर उसके बाद में मद्य भारत में और अपना जो विदर्ब महरास्त है इसमें तो बहुत ही ज़्यादा और वह इसलिए है कि अवारी शादी यह जो है वो पूरे मिक्स नहीं है हमारी शादी अपने-पने ग्रूप में है जाती नहीं कहूंगा लेकिन ग्रूप में तो है जैसे के वह तो है ज़िए ज़्चन्दरपूर में और उसके बाद में ब्रह्मा कुड़े में एक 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 एंप लिया तो मेरा थोड़ा साथ सोचल अटच्मेंट भी है तो वहां पर मुझे माइक्जिमम लोग जितनी भी लड़किया थी और लड़के थे लड़के ते लड़के तो पर मुझे बोलने कि आमोका मिला तो मेरे मुझे निकल भी गया कि एतने लोग अगर सिकल सेश्वार रह तो क्या होगा तो समाज में तो बहुत बड़ा सा ये खतम ही हो जाए इसलिए हमने इसके बारे ने बहुत कि ये जेनिटिक होने के कारण हमने प्रिकॉशन लेना मैं पहले से टेस्ट करो सादी के हो आप तो सादी के हो अब तो सादी के कर लो अगर कही रहे है no problem लेकिन आप अगर एछसे है दो मनो माँ पिता जी तो इतना प्रॉब्ले में जाता है मैं खुद मुझे कभी कभी हाक में आस्वा जाते क्या है कुछ दोष नहीं है किसका ल फिर भी वो सफर हो रहे है क्योंकि उनके जीन्स में आ गए या तो वो खुद प्रिक्वाशन नहीं ले रहे है आपको क्या लगता है कि अगर किसी में ये सिंटम्स दिखाई देते हैं तो ये सिंटम्स देखने पर वो समझ जाने चाहिए या फिर इसके लिए किसी टेस्ट करनी चाहिए मैं तो बोलता हूं मास्क्रीनिंग होने को होना हार घर में जैसे आप कोवीट का कर सेते हो ना हर ये जिस्क समू में ज्यादा पाये जाते है ऐसा ज़रूरी नहीं कि एक पर्टिकुलर समू में है लेकिन सब तरब जाना चाहिए लोगों ने और कर ले तो लड़का क्या प्रिकॉशन लेके शादी करें है उसनका टेक्निक वह आपन बाद में देखेंगे उसनको लेकिन नहीं करनी चाहिए तो एक बात तो है सर की आप बड़े लंबे समय से ये काम भी कर रहे हैं हम भी देख रहे हैं कि सिकल सेल पर बहुत एक सोशल फ्रंट ह वह भी इस पर काम कर रहा है एक दूसरा मेडिसीन साइट पर काम करने वाला फ्रंट है वह भी काम कर रहे है लेकिन इसके बावजूर ये सिकल सेल अनिलेशन का जो प्रोग्राम होता है वह हमारे पास ऐसा कोई मतलब एक टार्गेटिब प्रोग्राम नहीं है आपको क्या ल एक सिंगल उनिट नहीं प्रसाइबर्ण आपर कहा हु हुँ किकल सेल आनि मैए का एक सिंगल यूनिट नहीं है जो रिसर्च पर काम करें व possa सिंटमा घते से और सिंटमाटिक ट्रेटमेंड कर रहे हैं सोशल लोग है कि वो सोशल एंगल देखते हैं और वो जो अज़ा है थ तो आपके जो फिमाटेनिक दे रहे, वो दे रहे, ग्लुतामीन, दे रहे, रहे, हैड्रोक्षी यूरिया दे रहे, जो कि उसके लिए नहीं सॉलुशन नहीं है, वो को दूलुशन तो अविटूडना होगा, और वो सॉलुशन दूलुडने के चक्तर में मैं हूँ और मुझे कि मैं पूड़ी हेल्फ कर सके लेकिन इसमें आपने बहुत रिसर्च भी किया है आपका लिबोर्टरी में आप ने उस पर काम किया है और आपकी जो फाइंडिंग्स है अपने नैशनली इंटरनेशनली भी इसको बहुत डिसकस किया है हम जह समझना चाहेंगे कि क्या यह जैस का डिफेक्ट है छुटेगा भी डिफेक्ट केमिकल से किमिकल का डिफेक्ट है वो बायो किमिस्टी बायो किमिकल का हो या तो फिर सिंथेटिक केमिस्टी का सुलुशन तो है जो भी प्रॉब्लम है उसके सुलुशन है लेकिन जो लोग जेनेटिक अब त्योरी पर काम करते है वो ऐसा मानते हैं कि जो जीन से आ रहा है, जैनिटिक्स से आ रहा है, उसमें बदलाओ नहीं हो सकता, आपका कैसा मानना है, क्या आपके फाइंडिंग्स कहते हैं, कुछ पॉजिटिव आपको लेकर चलते हैं, हम आदमी हैं, हम हमारे प्रॉब्लेम छुड़ाना जानते हैं, उसको भी बता देंगे कि जो गलत से लेक्शन है, वो भी तू करेक्ट कर ले, नहीं तो तेरे को भी बदल दा लेंगे, आपका कुष्चन मुझे समझ में, आप मुझे तियार ना कहते हैं, कि इसका सॉलूचन नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है, हर प्रॉब्लम का सॉलूचन है वो लिमिटेशन हमारे हैं, तो आप आप किमिकल को उसके सॉलूचन में कैसा देखते हैं, एक्शली मैं कोई जीन बदलने का, जीन इसके करने का, अभी होता भी होंगा तो मुझे मालूम नहीं, मेरा एक चीज़ पक्ता है, कि मैं एक ड्रग देता हूं, एक सॉरी, किमिकल बहुत सेफ है, 15 ग्राम जिसका LD50 हो, उसका मुझे सेप्टी के बारे में मुझे बोलने की गरजने, इसके बाद में मैंने और मेरे एक लड़की है, जो डॉक्टर मेश्राम है, उन्होंने उसको लिया था, प्हजडी के लिए, और वो पल्लवी हर्पल महरे, और डॉक्टर विरेंद्र कामडे, स्वरी, मेश्राम, यह एचोडी है, अपने बाइकरिमिस्टी डिपार्मेंट और बाइकरिमिस्टी में, उन्होंने भी मुझे सपोर्ट किया, और अभी तुम्हें इतना उसके यह हूं, जो मेरे डिरिविटिव्स है, वो बहुत सेफ है, और वो नॉर आफे हैं, और अफे क्लिने कली क्रवं किया हैं, यह एक्चली, अएक्चली, अनिमल स्टेडी मेरी पूरी के पुरी है, अच्छी, आप्रफेक्ट और अव्रु आप्लीड की यह उसकर उन्हों है, इसके लिए मुझे बहुत लोग ने मदद की, जैसे मैं तो फैर्माटोलो तुम डौक्टर मेरी मिसेश बायोच्पेमिस्टी में काम करती हैं और वो उसने जिम्मा लिया है कि मैं बायोच्पेमिस्टी के सारे परामेटर मैं खुद कर रहा हूं। और रो कर रहे हैं तो यह जो जो यह है कंबिनेशन दक्तर मेश्राम और दक्तर दुविनेश्वरी मेहरे इनों बड़ा अच्छा सा पाम किया है मेरे लिए अब मैं सिंथेटिक पे भी आ आ रहा हूं लेकिन साथ में मैं बताता हूं यह कभी कोई चीजे मैं केमिस्ट्री का हो तर्वी वी ताजने सरे गुषारी सरे गायकवाल सरे यह एसे दिगज केमिस्ट्री का बैकिंग है मेरे पास इसके बहुरुसर भी मैं एसे आर डेवलोप करने वाला हूं और वो डेवलोपने के बाद मैं बताता हूं आपको एक आने वाले पाज-दस साल में आपको एक पर पेटेंट आई है हमने एक कंपी जिम के साथ हम आप से इस पर तो कोई ज्यादा इसमें मैं डिटेल ने जाहूंगा जिम लिबाटरी जिसमें डॉक्तर अनवर दाउद मेरे फ्रेंड भी है और मेरे हमारे वेल वीचर है यह सब फिल्ड वालों के अच्छा लेकिंग हम मेडिकल साइट पर अगर आपको देखा जाए तो आप एक हर्मसिस्ट के रूप में हो रहे हैं एक केमिस्ट के रूप में जो की सिंथाटिक केमिकल पर आप काम करते हैं लेकिन बावजूद इसके आपको यह क्यों लगा कि इस पर कुछ काम करना चाहिए यह इतना बड़ा समाज सफर हो रहा और हम हाथ प्याहत धर्रिबटे मतलब बन में वह जो बान हमी समीता हिश तो यह तो है यह सम्मेताहों आपको इसके इतने अंदर तक लेकर गए और हमारी मैडम इसके लिए रिस्पॉंसिवेल रही अचा मैडम और मेरी मीरेंस वो रिस्पॉंसिवेल रह वोचा हो उसकी मोटिवेशन है उन्होंने एक इस शब बना कि अशोक तुम यह कर सकते हो क्या मेरी बेटिया पुछती मैने चादी करनी कि नहीं चाहिए उसी दिन मुझे यह फाइंडिग मिली उसी दिन क्योंकि मैं अर्ली विजिटर हूं लैप का जाते जाते एक फ्रॉग म अगर मुझे ठीक से मुझे पहले भी एक आर्टिकल आया था मेरे नाम से उसमें भी लोगों ने बहुत में हेल्प करने की कोशिच की लेकिन तब मैं तयार नहीं था क्योंकि सार्थक अगर कर सकता हूं मदद का तो मैं मदद लोगा लेकिन अब मैं ग्यारंटे से बता सकता कि अब मैं कुछी की भी मदद सार्थकी लाओं मैरा एक फ्रेंड है जो एक स्वातिकर के लड़की थी यह पूरे एक पुरा मैंने दो साल लगाया है सिर्फ सिकल सेल के सेल की औरने सिकल कैसे का चेंज हो जाता है उसके लिए डॉक्टर मदन काकड़े उन्हें मुझे सिखा हम फर्मेसी वालों को तो नहीं मालूम रहता तो ऐसे भी लोग है कि हमारे मदद करने को सब हर कोई तायार है लेकिन इसके लिए अच्छा सा प्लाट फर्म हो मैं अपेला कोई मदद लेना नहीं चाहता है मैं आवाज इंडिया से मेरी अपील है कि आप लोग इसको प्रोग जी हमारे बात्चीत को डॉक्टर साब यहां पर खत्म करना होगा लेकिन एक चोटा सा संदेश हम आपसे लेना चाहेंगे क्योंकि आप लंबे समय से एक तो सोशली भी काम करते हैं इसके लिए सिकल सेल पर और आप केमिकल में उसके लिए एक बहतर रेमिडी भी ढून रहे कि लोगों ने इसके प्रती अवैर कैसे रहना चाहिए मैं तो मैं पर्टिकुलर अभी मैं शायद इसमें बात नहीं करनी चाहिए थी यह प्लाट्माप में लेकिन जरूरी है चाहिए करकाने हूस्पटरे कि काया लूओ अजरूरी हम तो आप गए है जिन दुह अ लेकिन हम किसी और यह सिज़ कंसे कम इसमें ते यह कर सकते है भी तो श्यद्व मैचिंगः तेस्ट करें अगर चाहिए कर बात अबर्टिकुलर अजरूओ बाश गया हम तो सब्बबापाश्य करन हम कुष्यलश्य उपसंपदा के लोग है। हमारी उपसंपदा भी कुष्यलश्य उने को नए ये तब सोचा हूं है अपने। उपसंपदा आने वाली संपदा। मैं इस दंग से लेता हूं। भगवान बुद्दु को मैं जेनिटिक इंजिनर समझता हूं। उस वक्त ये साइंस था नहीं पता नहीं। लेकिन तब भी हो सोच देते हैं। तो अगर हम एसेस हैं और हम किसी एसेस से शादी करने तो ये पाप कर्म हैं। नहीं करना चाहिए। क्योंकि आने वाल डेफिनेटली वह उसके इसमें आने को नहीं। सेकंड़ आपने अच्छा खान पान रखना चाहिए। ठीक है हो गया मार और लोग बताते नहीं ये तो प्रॉबलम है। मैं बताता हूं कभी-कभी मुझे दोनों मिया भी भी आते। और बोलते क्या हो गया। बोला आप तक सुलुचन ये हैं कि आप टेस्ट करा लो। प्रिटस में भी आजकल सब कुछ हो जाता है। देख लो। क्या पर तकलीप क्या है। तुम इतना पार करते हो ना एक दूसे। लेकिन एक डिसीज लड़का क्यों लेके आए हो जो जिंदेगी पर तुमको दोना पड़े। लड़की लाए हो, क्यो। तो और खुट का भी सहत देखो, लाइफ तान चोटी रहती। तो उसको बढ़र सम मत करो। पूरी फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है उसके लिए। मेरे पार माबाप आते हैं और बोलते हैं, सर यह क्या हो गया। और मेरा लड़का बोलता है, मेरे घुट में इतना दौरत है। घुट नहीं सकता, बैठ नहीं सकता। मुझे खुद आसू आ जाते हैं। वो मेरे मीसिस तो और भी बोली। इसको लगता कि मेरे पास क्या है बेदेन अच्छे से। चलिए बहुत धन्यवाद आपका। इस समय हम लोग बातचीत कर रहे थे। सिकल सिल एनिमिया पर डॉक्टर अशुक महरे सर के साथ जो की प्रिंसिपाल है श्री साई फार्मसी कॉलेज मौदा में और बड़े लंबे समय से सिकल सिल पर काम करते हैं। सिंथेटिक केमिस्ट्री पर काम करने वाले और उस पर संशूधन करने वाले एक बड़े ही महतपूर्ण संशूधक है और इस समय हम लोग बात्चीत कर रहे थे उनके साथ सिकल सिल एनिमिया पर सर आप हमारे साथ आए हमसे बात्चीत की इस पुरी बात्चीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप बने रहिएगा आवाजीनिया के साथ प्रोग्रेम आगे भी जारी है